नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। श्रावण मास चल रहा है और इस महीने में शिव जी की पूजा होती है, लेकिन शिव जी के साथ साथ आपको अगर शनि की प्रॉब्लम है और इस महीने में अगर आप शनि देव को प्रसन्न करते हैं तो आपकी सफलता निश्चित है। हिंदू धर्म परंपराओं में दंडाधिकारी माने गए शनिदेव का चरित्र भी असल में कर्म और सत्य को जीवन में अपनाने की ही प्रेरणा देता है। अगर आप शनिदेव को प्रसन्न करना चाहते हैं तो कुछ बिल्कुल सरल और उत्तम उपाय हैं। शनिवार का व्रत और शनिदेव पूजन किसी भी शनिवार के दिन शुरू कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें अगर श्रावण मास में ये स्टार्ट करते हैं तो आपके लिए ज़्यादा लाभकारी होगा। इस व्रत का पालन करने वाले को शनिवार के दिन प्रातः ब्रह्मा मुहूर्त में स्नान करके शनिदेव की पूजा करनी चाहिए। शुभ संकल्पों को अपनाने के लिए ही शनिवार को शनि पूजा एवं उपासना बहुत ही शुभ मानी गई है। यह दुख, कलह, असफलता से दूर रख सौभाग्य, सफलता एवं सुख लाती है। किसी भी तरह के शनि दोष से इस तरह आपको मुक्ति मिल सकती है। आइए हम बताते हैं किस प्रकार से उपाय करना है आपको। अगर आप शनि देव को प्रसन्न करना चाहते हैं तो शुक्रवार की रात काला चना पानी में भिगोइए। शनिवार को वह काला चना, जला हुआ कोयला, हल्दी और लोहे का एक टुकड़ा लें और एक काले कपड़े में उन्हें एक साथ बांध लें। पोटली को बहते हुए पानी में फेंकें जिसमें मछलियां हों। इस प्रक्रिया को एक साल तक हर शनिवार को दोहराएं। यह शनि के अशुभ प्रभाव के कारण उत्पन्न हुई बाधाओं को समाप्त कर देगा। इस तरीके से भी आप शनिदेव को प्रसन्न रख सकते हैं। घोड़े की नाल शनिवार को किसी लोहार के यहाँ से अंगूठी की तरह बनवा लें। शुक्रवार की रात इसे कच्चे दूध या साफ पानी में डुबा कर रख दें। शनिवार की सुबह उस अंगूठी को अपने बाएं हाथ की मध्यमा में पहन लें। यह आपको तत्काल परिणाम देगा। शनिवार के दिन पीपल के वृक्ष के चारों ओर सात बार कच्चा सूत लपेटें। इस दौरान शनि मंत्र का जाप करते रहना चाहिए। यह आपकी साढ़े साती की सभी परेशानियों को दूर कर देता है। धागा लपेटने के बाद पीपल के पेड़ की पूजा और दीपक जलाना अनिवार्य होता है। साढ़े साती के प्रकोप से बचने के लिए इस दिन उपवास रखने वाले व्यक्ति को दिन में एक बार नमक विहीन भोजन जरूर करना चाहिए। शनिदेव को आप काले रंग की गाय की पूजा करके भी प्रसन्न कर सकते हैं। इसके लिए आपको गाय के माथे पर तिलक लगाने के बाद सिंग में पवित्र धागा बांधना होगा और फिर धूप दिखानी होगी।
गाय की आरती ज़रूर की जानी चाहिए। अंत में गाय की परिक्रमा करने के बाद उसको चार बूंदी के लड्डू भी खिलाइए। यह शनिदेव की साढ़े साती के सभी प्रतिकूल प्रभावों को रोक देता है। शनिदेव को सरसों का तेल बहुत ही पसंद है। शनि को खुश करने के लिए शनिवार को पीपल के पेड़ की पूजा करनी चाहिए और उस पर सरसों का तेल चढ़ाना चाहिए। माना जाता है कि सूर्योदय से पूर्व पीपल की पूजा करने पर शनिदेव अत्यधिक प्रसन्न होते हैं। शनिवार की शाम पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाना चाहिए। इसके बाद पेड़ के सात चक्कर लगाने चाहिए। इस पूजा के बाद किसी काले कुत्ते को सात लड्डू खिलाने से शनि भगवान प्रसन्न होते हैं और सकारात्मक परिणाम देते हैं। शनिवार के दिन आप अपने हाथ की लंबाई का 19 गुना लंबा एक काला धागा लें, उसे एक माला के रूप में बनाकर अपने गले में धारण करें। यह अच्छा परिणाम देगा और भगवान शनि आपके ऊपर कृपा बनाए रखेंगे। किसी भी शनिवार को आटे यानी कि चोकर सहित वाला आटा, इसकी दो रोटियां बनाइए। एक रोटी पर सरसों का तेल और मिठाई रखिए, जबकि दूसरे पर घी। पहले रोटी यानी कि तेल और मिठाई वाली एक काली गाय को खिलाइए। इसके बाद दूसरी रोटी जो कि घी वाली है उसी गाय को खिलाइए। अब शनिदेव की प्रार्थना कीजिए और उनसे शांति और समृद्धि की कामना कीजिए, आपको सफलता मिलेगी। शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए आपको उगते सूरज के समय लगातार तिरालीस दिनों तक शनिदेव की मूर्ति पर तेल चढ़ाना चाहिए। यह ध्यान में रखें कि शनिदेव को प्रसन्न करने की यह विधि शनिवार के दिन ही आरंभ करनी चाहिए। हर शनिवार बंदरों को गुड़ और काले चने खिलाइए। इसके अलावा केले या मीठी लाई भी आप खिला सकते हैं। यह भी शनिदेव के अशुभ प्रभाव को समाप्त करने में काफ़ी मददगार होता है। इसके अलावा भगवान शनिदेव की पूजा करते समय इस मंत्र को पढ़ते हुए उन्हें चंदन लेपना चाहिए। भो शनिदेवः चंदनम दिव्यम गंधाय सुमनोहरम विलेपन छायात्मजः चंदनम प्रतिगृह्यन्ताम। इस मंत्र का उच्चारण कीजिए। भगवान शनिदेव की पूजा में इस मंत्र का जाप करते हुए उन्हें अर्घ्य समर्पण करना चाहिए। ओम शनिदेव नमस्तेस्तु गृहाण करुणाकर अर्घ्य च फलं संयुक्तं गंधमाल्याक्षते यूतम।
अर्घ्य समर्पित करते वक्त इस मंत्र का आप जाप करें। और अगला मंत्र जो हम बता रहे हैं, इसको पढ़ते हुए भगवान श्री शनिदेव को प्रज्वलित दीप समर्पण करना चाहिए। साज्यंच वर्ति संयुक्तं वह्निनां योजितं मया दीपं गृह्णा देवेशं त्रैलोक्य तिमिरापहं भक्त्यां दीपं प्रयच्छामि देवाय प्रयात्मने। अब हम जो अगला मंत्र बता रहे हैं, इस मंत्र को पढ़ते हुए भगवान शनिदेव को यज्ञोपवीत समर्पण करना चाहिए और उनके मस्तक पर काला चंदन यानी कि काजल अथवा यज्ञ भस्म लगाना चाहिए। परमेश्वरः नर्वाभस्तन्तु निर्भयुक्तं त्रिगुणं देवतामयं उपवीतं मया दत्तं गृहाण परमेश्वरः। अब अगला जो हम मंत्र बता रहे हैं, इस मंत्र को पढ़ते हुए भगवान श्री शनिदेव को पुष्पमाला समर्पण करना चाहिए। नीलकमल सुगंधिनी माल्यादिनी वै प्रभो मायाहृतानि पुष्पाणि गृह्यन्तां पूजनाय भो। भगवान शनिदेव की पूजा करते समय इस मंत्र का जाप करते हुए उन्हें वस्त्र समर्पण करना चाहिए। शनिदेवः शीतवातोष्ण संत्राणं लज्जायां रक्षणं परम देवलंकारणं वस्त्रभतः शांति प्रयच्छ में। शनिदेव की पूजा करते समय हम जो अगला मंत्र बता रहे हैं, इस मंत्र को पढ़ते हुए उन्हें सरसों के तेल से स्नान कराना चाहिए। भो शनिदेवः सरसों तेल वासित स्निग्धता हेतु तुभ्यं प्रतिगृह्यन्ताम। सूर्यदेव पुत्र भगवान श्री शनिदेव की पूजा करते समय हम अगला मंत्र जो बता रहे हैं, इस मंत्र का जाप करते हुए पाद्य जल अर्पण करना चाहिए। ओम सर्वतीर्थ समुद्भूतं पाद्यं गंधदीभिर्युक्तम् अनिष्टहर्ता गृहाणेदं भगवान शनि देवताः। भगवान शनिदेव की पूजा में इस मंत्र को पढ़ते हुए उन्हें आसन समर्पण करना चाहिए। ओम विचित्र रत्न खचित दिव्यास्तरण संयुक्तम स्वर्ण सिंहासन चारु गृहेश्व शनिदेव पूजितः। इस मंत्र के द्वारा भगवान श्री शनिदेव का आह्वान करना चाहिए। नीलांबरः शूलधरः किरीटीगृध्रस्थित स्त्रस्करो धनुष्टमान चतुर्भुजः सूर्यसूतः प्रशान्तः सदास्तु माह्यां वरदोल्पगामी। अगर आप विधि से इन मंत्रों का उच्चारण करते हुए शनिदेव का पूजन करते हैं तो आप पर शनिदेव की विशेष कृपा होगी और आप शनि दोष यानी कि हर प्रकार के शनि दोषों से मुक्त हो जाएंगे और आपके धन्य धान्य में बढ़ोतरी होगी। आप पर राहु केतु का भी असर नहीं होगा, राहु केतु का भी दोष दूर हो जाएगा। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।